Welcome to my channel. आज हम बनाएंगे रायता, वो भी दो तरीके से, एक Veg raita और एक boondi raita. तो अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। तो सबसे पहले हम Veg raita बनाएंगे और उसके बाद boondi raita. तो चलिए आज की हम ये रेसिपी स्टार्ट करते हैं। इसे बनाने में भी बहुत कम समय लगता है। तो Veg raita बनाने के लिए हम यहाँ एक बाउल लेंगे, उसमें हम एक खीरा को ग्रेट करके इसका पानी निचोड़ करके यहाँ लेंगे। आप चाहे तो खीरा को बारीक काट करके भी ले सकते हैं। उसके बाद हम यहाँ थोड़े से गाजर को ग्रेट करके लेंगे। तो ये आधा कप गाजर है, इसे ग्रेट करके लें या फिर बारीक काट करके। यहाँ हम एक मीडियम साइज़ के प्याज को बारीक काट करके लेंगे। अगर आप प्याज नहीं खाते हैं तो सिर्फ खीरा और गाजर से ही बना सकते हैं। उसके बाद हम यहाँ एक दो हरी मिर्च को बारीक काट करके लेंगे। अब हम यहाँ डालेंगे दही। तो दही हम यहाँ एक कप ले रहे हैं मेजरिंग कप से। उसके बाद हम इसमें एक चौथाई चम्मच काला नमक डाल देंगे, आधी छोटी चम्मच भुना हुआ जीरा पाउडर और आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर और एक चम्मच हम डालेंगे इसमें चीनी। चीनी optional है, अगर आपको मीठा पसंद है तो आप इसमें चीनी डालें। उसके बाद हम इसमें आधी छोटी चम्मच नींबू का रस डाल देंगे। अगर दही खट्टा है तो आप नींबू का रस नहीं डालें। उसके बाद थोड़े से धनिया पत्ता को बारीक काट करके डालेंगे और सभी को अब अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इन सभी को अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो ये देखिए हमारा Veg raita बनकर तैयार है। अगर रायता जल्दी बनाना है तो आप इसी प्रोसेस से बनाएं। इसे बनाने में बस दो मिनट का समय लगता है। ये देखिए, तो अब हम इसे एक बाउल में सर्व कर लेंगे। Veg raita को आप किसी भी पराठे के साथ, आलू पराठे के साथ, पुलाव के साथ या फिर बिरयानी के साथ खा सकते हैं। बहुत ही टेस्टी होता है ये खाने में। अब हम थोड़े से लाल मिर्च पाउडर से स्प्रिंकल कर देंगे इस तरह से और गार्निश कर देंगे कटे हुए धनिया पत्ता से। तो ये देखिए हमारा Veg raita बनकर तैयार है। तो अब हम boondi raita बना लेते हैं। boondi raita बनाने के लिए सबसे पहले हम बूंदी बनाएंगे। तो इसके लिए हम तीन चौथाई कप यहाँ बेसन लिए हैं। उसके बाद हम इसमें आधी छोटी चम्मच डालेंगे नमक और एक चम्मच डालेंगे रिफाइन ऑयल। तो ये देखिए एक चम्मच यहाँ रिफाइन ऑयल डाल दें। उसके बाद हम इसे मिला देंगे और फिर थोड़े थोड़े पानी ऐड करके इसका एक बैटर बना लेंगे। तो ये देखिए एक, एक बार में ज़्यादा पानी नहीं यूज़ करें। इसे बहुत ही अच्छे से मिलाना है तीन से चार मिनट तक, ताकि इसमें लम्स ना रहे, अच्छे से मिल जाए, तभी आपका बूंदी जो है बहुत अच्छा बनेगा।
आप मेरे चैनल पर बूंदी के लड्डू की रेसिपी देख सकते हैं, उसमें सेम प्रोसेस से इसी तरह से हम बूंदी बनाए थे। बस यहाँ फूड कलर का यूज़ नहीं करना है। तो ये देखिए इसकी कंसिस्टेंसी ऐसी होनी चाहिए। तो अब हम एक पैन में तेल चढ़ाएंगे। तेल हमारा जैसे ही गर्म होगा तो अब हम बूंदी बनाना स्टार्ट करेंगे। तेल हमारा गर्म है कि नहीं ये पहले हम चेक कर लेंगे। तो ये देखिए तेल हमारा गर्म हो गया है। तो अब हम इसमें एक झाड़े की सहायता से उसके ऊपर डालेंगे बैटर को और हाथों को इस तरह से चारों तरफ से घुमाएंगे। आप चाहे तो ग्रेटर की सहायता से भी बूंदी बना सकते हैं। बूंदी को हमें मीडियम हाई फ्लेम पर कुछ सेकंड के लिए पकाना है। ध्यान रहे बूंदी को हाई फ्लेम पर नहीं पकाएं और ना ही लो फ्लेम पर। तो ये देखिए हमारा बूंदी जो है वो बनकर तैयार हो गया है। तो अब हम इसे किचन पेपर टॉवल पर निकाल लेंगे। आप चाहे तो रेडीमेड बूंदी से भी बूंदी के रायता बना सकते हैं। इसी प्रोसेस से हमें सारे बूंदी को बना लेना है। तो ध्यान रहे जितने बार आप बूंदी बनाएंगे उतने बार झाड़े को किसी कपड़े से या फिर किचन पेपर टॉवल से पोंछ करके फिर बनाएं। तो उससे हमारा बूंदी जो है वो गोल गोल बनेगा। उसके बाद हम यहाँ एक कप पानी को गर्म करके लेंगे और उसमें सारी बूंदी को डालेंगे। तो बस पानी को थोड़ा सा गर्म करना है और फिर बूंदी को डाल देना है। चार पाँच मिनट के लिए पानी में इसे छोड़ देना है और चार पाँच मिनट के बाद इसे स्ट्रेनर में हम छान लेंगे। तब तक हम एक बाउल लेंगे, उसमें हम डालेंगे एक कप दही। दही डालने के बाद इसमें एक चौथाई चम्मच डालेंगे काला नमक, आधी छोटी चम्मच भुना हुआ जीरा का पाउडर और आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर। अब हम इन सबको अच्छे से मिला देंगे इस तरह से। आप चाहे तो इसमें भी आधी छोटी चम्मच या एक चम्मच चीनी डाल सकते हैं। अब हम इसमें बूंदी डालेंगे। तो ये देखिए चार से पाँच मिनट के बाद हमारा बूंदी सॉफ्ट हो गया। तो हम इसे स्ट्रेनर में छान लिए थे और अब इसे दही में डाल करके अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो ये हमारा बूंदी रायता भी बनकर तैयार है। ये बहुत टेस्टी लगता है खाने में। तो अब हम इसमें थोड़े से बारीक कटे हुए धनिया पत्ता डाल देंगे और इसे मिला देंगे। तो ये देखिए हमारा बूंदी रायता बनकर तैयार है। तो हम इसे एक बाउल में सर्व कर लेंगे। रायता आप किसी भी खाने के साथ खा सकते हैं। ये खाने का स्वाद तो दुगना कर ही देता है और साथ में खाने को पचाने का भी काम करता है। उसके बाद हम इसे थोड़े से Red Chilli Powder से और थोड़े से भुना हुआ जीरा पाउडर से स्प्रिंकल कर देंगे और लास्ट में हम थोड़े से बारीक कटे हुए धनिया पत्ता से गार्निश कर देंगे। तो ये देखिए हमारा दोनों रायता बनकर तैयार है। आप दोनों रायते की रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। और ये देखिए हमारा बूंदी रायता है ये और ये Veg raita. आपको जो रायते पसंद आए आप वो बनाएं। और अगर आपको मेरी आज की ये रेसिपी अच्छी लगी तो लाइक करें, शेयर करें और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें।